यह आपका सरीर मोटा रहा है और मोटाई कम नहीं हो रहा है तो आप इस प्रकार से हेल्दी चीज़ खाईए सुबर टाइम में जैसे चना हो गया दूद हो गया अंडा हो गया और यह बंधना हो गया वाटरमिलेन हो गया और यह अपल हो गया यह जामून है यह जामून पेड प्रामन है और तर्बुज्जा है और चलिए इसको हम भाबी फूर्चाट बनाते हैं कि अब से पहले के लागे काड़ देंगे कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब यहें नहीं एक शुगा नास्ता, ना इसक रूड़गी कोरते हैं। तो वेट भी आप पूटोल में रहेगा और आप इसको अच्छे डायक के दोशाब इसको यूज़ कर सकते हैं अब खाईए आपका वेट कमें दाना नहीं उल्टा पढ़ते लेगा तो इसको प्रूट के चाट रूमाटे आप खा सकते हैं और साथ में हल्दी हल्दी चीज़ जैसे हो चना हो गया इसको कर आप बना के इसको सुभव टाइम में अमनास्ता के तवर में इसको यूज़ कर सकते हैं और साथ में हम लोग ये चना को बाल देते चना हो गया और ये अंडा इतना चीज़ आप सुभव में नस्चा के तवर में आप इसको यूज़ कर सकते हैं और आपके पास दोड अबल अबल है तो आप दोड भी पी सकते हैं अधि आपका सरीर मोटा रहा है और मोटाई कम नहीं हो रहा है तो आप इस प्रकार से हेल्दी चीज़ ठाईए सुभव टाइम में जैसे चना हो गया दूद हो गया अंडा हो गया और यह बन्हाना हो गया वाटर मिलन हो गया और यह पल हो गया यह जामुन है यह जामुन पेड़ बखा तो यह जामुन को हम लोग तो यह चीज़ आप सुभव टाइम में खाईए तो आपका क्या होगा कि जो वेट आपका बढ़ रहा है वेट कंट्रोल में रहेगा और आ वीडियो आपको अच्छा लेगा तो एक लाइक कर दिजेगा चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा धन्याबाद